नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने all India Anganwadi news channel में। और आज आप लोगों को जो मैं बताने जा रहा हूं वो बहुत ही दुखद घटना है दोस्तों। घटना क्या कहेंगे, ये महा घोटाला एक तरह का बोला जा सकता है। क्यों? क्योंकि आज बहुत बड़ी खबर आई है और इसमें लाखों लोगों की नौकरियां भी जा सकती हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी लोगों की, अगर सरकार ने कुछ भी एक्शन लिया। क्योंकि यहाँ पे जो फर्जीवाड़ा जो पकड़ा गया है वो करोड़ों का है दोस्तों। तो ये खबर आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है दोस्तों। तो लाइक आपका मन हो तो करिए, लाइक मैं इसलिए नहीं कह रहा हूं कि ये खबर जो है मैं लेकर के आया बहुत खुशी की बात है, खुशी की बात नहीं, लेकिन खबर सच्ची है और खबर मैं हमेशा आप लोगों को सबसे पहले दे देता हूं, इसलिए कहता हूं वीडियो देते हैं उसके लिए आपको हम बराबर आगे से आगे बताते रहते हैं, चेतावनी देते रहते हैं कि क्या-क्या हो रहा है, आप लोग क्या-क्या करिए, तो वो भी आप लोगों को हम समझाएंगे। तो इससे पहले आप लोग लाइक जरूर कर दो वीडियो को, भले ही खबर बुरी है लेकिन आप लोग समझ सकते हैं चीज़ों को, तो भविष्य में आपकी नौकरी दोस्तों सुरक्षित रह सकती है। जी हाँ दोस्तों, जो मैं बता रहा हूँ बहुत बड़ी खबर ये बात है। और क्यों? क्योंकि जिन लोगों को पता नहीं हो पाएगा, ये खबरें देख नहीं पाएंगे, तो हो सकता है वो काम वो अब बाद में भी वही करते रहें और उनकी जो है नौकरी से उनको हाथ धोना पड़े। क्योंकि यहाँ पे फर्जीवाड़ा करोड़ों में है। मैं दोस्तों वो आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, दिखाने जा रहा हूँ। और दोस्तों कहीं मत जाइए, पहले उत्तर प्रदेश की बात कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश में ये फर्जीवाड़ा पकड़ा गया है और उसके बाद में हम आप लोगों को अन्य राज्यों की भी खबरें देने वाले हैं। तो जैसा कि आप लोगों को मैंने बताया था, उत्तर प्रदेश में इतनी बड़ी ये फर्जीवाड़ा पकड़ा गया है। क्या फर्जीवाड़ा? उत्तर प्रदेश के आंगनबाड़ी केंद्रों में 14 लाख से ज़्यादा फर्जी बच्चे भोजन वितरण में फर्जीवाड़ा पकड़ा गया है। तो 14 लाख से ज़्यादा जब बच्चे पकड़े गए हैं तो लाखों की संख्या में आंगनबाड़ियों की नौकरी जाने वाली है। करोड़ों का यहाँ पे नुकसान हो रहा है राज्य सरकार को, ऐसा बताया गया है। बताया किसने है? मेनका गांधी जी ने, आपके जो कांग्रेस सरकार से हैं। वो फर्जीवाड़ा कैसे पकड़ा गया वो पहले हम आप लोगों को बता देते हैं कि ये आप लोगों को जो आधार की सुविधा जो उपलब्ध कराई गई, आधार वगैरह बच्चों के लगाए जाते हैं, उससे सारी जानकारी सरकार को लग जाती है कि जहाँ जहाँ जिन जिन बच्चों के आधार लगे हैं कि ये बच्चे यहाँ भी पढ़ रहे हैं, वहाँ भी पढ़ रहे हैं, और इनसे ही आप लोगों की पोल खुल जाती है। तो इसी को देखते हुए और आपको बता दूं, भले ही आप लोग अपनी मर्जी से बच्चों की लाभार्थियों की संख्या ना देते हों, मेरी बात सुनना आराम से, ये जो मैं बता रहा हूँ हर कोई यूट्यूबर आपको नहीं बताएगा, क्योंकि हर कोई नहीं चाहता आपकी नौकरी बचे या ना बचे, उसको इससे लेना देना नहीं है। लेकिन मैं आप लोगों के एक तरह से शुभ चिंतक हूँ, आप लोगों को पहले से पहले आप लोगों को जितनी जल्दी हो सकती है मैं खबरें दे देता हूँ, ताकि आप लोग सजग हो जाएं चीज़ों को लेकर। तो भोजन वितरण में खामियों को देखते हुए महिला एवं बाल विकास मंत्री जो हैं मेनका गांधी ने जो है सभी राज्य सरकारों को बच्चों का सत्यापन करने का निर्देश दे दिया। अब बताइए, इतना बड़ा एक्शन ले लिया गया है, ये फर्जीवाड़ा पकड़ा उत्तर प्रदेश में ही गया है सिर्फ, और सभी राज्यों को निर्देश दे दिए गए हैं, यानी कि पूरे देश में। फिर बहुत से लोग क्या करते हैं, निकल के चले जाते हैं, कहते हैं हम हमारी यहाँ की न्यूज़ नहीं है, ये केंद्र वगैरह की न्यूज़ है एक तरह से। यहाँ पे जब सभी राज्यों के लिए बोल दिया गया तो आप लोग क्यों फिर भी नहीं समझ पाते हैं कि ये मेरे राज्य से या नहीं है। अब ऐसे में हम क्या करें? बहुत से लोग ग्रुप में बे बेवजह के सवाल करते रहते हैं बार बार, वही सम्मेलन सम्मेलन। भाई जब यो, योगी जी को खुद लगेगा, वो खुद ही डिसाइड करेंगे डेट, तभी तो आप लोगों को हम बताएंगे। अपने मन से बता दें। वीआईपी पास होता है, लोग तभी उनके पास जा भी पाते हैं। और अगर ज़्यादा आप लोगों को लगता है तो भाई जो आगे आगे ज़्यादा बोलता है तो वही क्यों नहीं चला जाता भाई। सीधा सीधा कहने का मतलब ये है। फिलहाल के लिए मैं बराबर प्रयास करता हूँ आप लोगों को आगे से आगे जानकारी देने का। तो ये आप लोगों को मैं बता दूँ, मेनका गांधी आपकी जो हैं उन्होंने ये खुलासा किया है। क्यों? क्योंकि आधार की संख्या आप लोगों ने जो बारह डिजिट की होती है आप लोगों ने डाली, हर जगह पे सभी बच्चों की आधार वगैरह ले लिए जाते हैं। इससे क्या होता है, सरकार वहाँ पे जब चाहेगी आधार नंबर डालेगी और उसकी स्थिति का पता लगा लेगी, ये बच्चे आधार अपना कहाँ कहाँ लगा चुके, किन किन स्कूलों में कहाँ कहाँ पढ़ रहे हैं। इससे पोल खुल जाती है कि यही लाभार्थी यहाँ भी हैं, यही यहाँ भी हैं। ऐसे में फर्जीवाड़ा आपका पकड़ा जाता है। तो ये इससे फ़र्क किसको पड़ेगा, मैं सीधा सीधा आपको बोल रहा हूँ, ये फर्जीवाड़ा जो सिर्फ आप लोग ही झेलेंगे, आंगनबाड़ी बहनें झेलेंगी। मेरे कहने का जो उद्देश्य है साफ साफ सुनिए आप लोग, और बुरा भले ही लगे और पूरी बात सुनेंगे तो आपको सच्चाई पता हो जाएगी कि मैं क्या बोल रहा हूँ। क्योंकि जो सुपरवाइज़र लोग हैं, भले ही वो आप लोगों पर दबाव बनाती हूँ, क्योंकि हम मैं नीचे स्तर से ऊपर स्तर की पूरी जानकारी रखता हूँ, इसीलिए आपको बता रहा हूँ। वो दबाव भले ही बनाती हूँ कि हाँ इतनी संख्या कम मत दीजिए, ज़्यादा दीजिए, क्योंकि ये पोषाहार वगैरह जो है पहुँचाना इधर से उधर, ये सब काम चलता रहता है, ऊपर से नीचे तक लोग करते खाते हैं। अब जो सरकारें एक्शन लेंगी वो किस पर लेंगी? वो तो भाई गरीब लोगों पर ही लेंगी ना, जो निचला स्तर होता है, जो दब सकता है उसी को दबाया जाता है। ऐसे में आप लोगों पर ही प्रेशर बनाएंगे ऐसे लोग। तो आप लोगों को मेरी तरफ से ये चेतावनी है, या कुछ भी समझें, या राय समझें, सलाह समझें, या मशवरा समझें कि आप लोग भविष्य में ऐसी गलतियां कभी मत करिए। मेरे जो कहने का मेन उद्देश्य, कभी भी मत करिए। और जितनी रियल संख्या है उतनी संख्या दीजिए, अन्यथा सरकार जो है कुछ ना कुछ एक्शन लेगी। और वो वैसे भी मानदेय नहीं बढ़ाना चाहते, एक तरह से इतना लेट लपेट करते रहते हैं। ऐसे में अगर फर्जीवाड़ा पकड़ा गया तो नौकरी से भी निकाल देंगे, क्योंकि उनका मेन कारण यही है, लोगों की नौकरियां छीन रहे हैं धीरे धीरे सरकार। तो यही काम है, आप लोग फिर भी नहीं समझे तो इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। और आपको पूरी जानकारी हम ये बताने वाले हैं, बहुत बड़ी खबर है, नई दिल्ली से ये खबर आई हुई है। प्रदेश जो उत्तर प्रदेश के आंगनबाड़ी केंद्रों में पंजीकृत चौदह लाख से ज़्यादा बच्चे फर्जी पाए गए। इन बच्चों के पंजीकरण को आधार से जोड़ने पर यह फर्जीवाड़ा सामने आया है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया।
बता दें कि देश भर में लगभग चौदह लाख आंगनबाड़ी केंद्र और दस करोड़ लाभार्थी हैं। इससे आप लोगों को अंदाज़ा लग रहा होगा सरकार को कितना घाटा हो सकता है, जिनमें छः साल तक के बच्चे, गर्भवती महिलाएँ और स्तनपान कराने वाली माताएँ शामिल हैं। तो बच्चों के नाम पर हर महीने 25 करोड़ की घपलेबाजी होती है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख रहे हो। ये ये मैं अपने पास से नहीं बता रहा हूँ जो आप लोगों को लगे कि मैं मैं गलत दिशा आप लोगों को दिखा रहा हूँ या आप लोगों को डरा रहा हूँ, ऐसी कोई बात नहीं। मेरा मेन उद्देश्य यही होता है आप लोगों को पहले मैं सजग कर दूँ और चेतावनी एक तरह से दे दूँ कि आप लोग इन चीज़ों को समझिए, ये ये चीज़ें सरकार के दिमाग में चल रही हैं, ये ये वो लोग करने जा रहे हैं, इसीलिए आप लोगों को मैं पहले से आगे से आगे चीज़ें बताता रहता हूँ। फिर भी लोग अगर मुझ पर दोष लगाएँ तो वो लगा सकते हैं, बेवजह बिल्कुल लगा सकते हैं, क्योंकि जितने लोग सपोर्टर होते हैं खिलाफ में भी कुछ ना कुछ लोग होते हैं जलने वाले। तो जलने वाले अगर हैं तो जल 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 के दोस्तों काले ही हो जाएंगे, आपको सही बताते हैं। और ये देखिए, आंगनबाड़ियों के मुताबिक देश भर के आंगनबाड़ी केंद्रों में एक करोड़ आठ लाख बच्चे पंजीकृत हैं। आप लोग चाहें तो संख्या अपनी लिख सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं बाद में। फरवरी 2018 तक इन केंद्रों को 2126 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, प्रत्येक बच्चे के भोजन के लिए आंगनबाड़ी केंद्रों को प्रतिदिन आठ रुपए मिलते हैं। इनमें केंद्र सरकार चार रुपया आठ पैसे, हाँ चार रुपया अस्सी पैसे देती हैं, लगभग पाँच रुपये बीस पैसे कम उसमें। और बात करें हम राज्य सरकार की, तो राज्य सरकार जो है तीन रुपया बीस पैसे का योगदान देती है दोस्तों। देश भर में चौदह लाख आंगनबाड़ी केंद्र और दस करोड़ लाभार्थी हैं। तो इससे क्या होगा आप लोगों को वो बताते हैं। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया है कि उत्तर प्रदेश के एक पॉइंट आठ आठ आंगनबाड़ी केंद्रों में, यानी कि एक लाख अट्ठासी हजार आंगनबाड़ी केंद्रों में पंजीकृत चौदह पॉइंट सत्तावन लाख लाभार्थी फर्जी पाए गए हैं। लेख देखिए, लगभग पंद्रह लाख बच्चे फर्जी पाए गए हैं लाभार्थी। ऐसे में सरकार को झटका तो लगेगा, एक तो वैसे भी मानदेय नहीं बढ़ाते हैं, ऐसे में इनको एक मौका और मिल जाएगा। ऐसे अगर आप लोग गलतियां करते रहेंगे, कुछ लोग, सभी लोग नहीं करते हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, जो लोग गलतियां करते हैं लेकिन भुगतना, अब पता नहीं सरकार किस तरह से जो है न्यायिक प्रक्रिया करती है, तो भुगतना सभी को पड़ सकता है, इसीलिए आपको कह रहे हैं। तो फर्जी बच्चों की पहचान हो जाने से हर महीने करीब 25 करोड़ रुपए जो हैं वो सरकार के दोस्तों बचेंगे। 25 करोड़ रुपए सरकार बचा सकती है। तो इसी को देखते हुए सरकार ये फैसला भी ले सकती है, अब उसके मन में जो कुछ आएगा वो कर सकती है। फिलहाल अभी तो सभी राज्यों के लिए ये एक तरह से डाटा उपलब्ध कराने के लिए निर्देश दे चुके हैं, मेनका गांधी जी ने दे दिया है। उन्होंने कहा है कि सभी जो राज्य वाले हैं अपने अपनी ये रिपोर्ट वगैरह मुझको दें, कहाँ पे कितनी फर्जीवाड़ा पकड़ा जा रहा जा रहा है। फिर उस हो सकता है सरकार इस पर एक्शन ले ले। तो, तो आप लोगों को मैं हर एक खबर बताता हूँ दोस्तों, और फिर भी अगर आप लोग गलत कर कहते हैं या करते हैं फिर इसमें मेरी कोई गलती नहीं। मैं तो अगर व्हाट्सएप वाले लोगों ने इतना दिमाग ख़राब करके रख दिया है, ना तो कोई सुनता है ना तो कोई कुछ करता है, सब अपनी अपनी जो है बुझाते रहते हैं ग्रुप में। उनको बस दे दो, खबर दे दो, कहीं से ढूंढ के लाओ उनको, उससे मतलब नहीं है सही है गलत है।
फिलहाल उनको खबर चाहिए। भाई मैं फिर बताता हूँ, खबरें मैं वही दूंगा जो हंड्रेड परसेंट सही होंगी और जो बातें सरकार कहेगी वही आगे हम आप लोगों को भी बताते हैं। यहाँ पे कोई ऐसा वैसा काम नहीं किया जाता कि आप लोगों को जो मन में आया वो बता दें हम। अब जब सम्मेलन होगा उत्तर प्रदेश में तभी तो आपको बताएंगे, जब मानदेय बढ़ने के आसार नजर आएंगे तभी तो आप लोगों को कहेंगे कि हाँ मानदेय आपका बढ़ सकता है। जो जो चीज़ें सामने होते हैं मैं साफ साफ आप लोगों के सामने रख देता हूँ, फिर भी लोग दोष दोषारोपण करते रहते हैं। तो उन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका मेन मकसद यही होता है आगे किसी को ना बढ़ने दो, ना अगर कोई अच्छा काम कर रहा है तो उसमें भी टांग लगाते रहते हैं। खुद तो कोई अच्छा काम लोग कर नहीं पाते दोस्तों। ये चीज़ें आप लोग समझिए चीज़ों को, और आगे की जो खबरें हैं वो आपको हम बताने जा रहे हैं। जैसा कि यहाँ पे और देख सकते हो, भोजन वितरण में, जो भोजन वितरण में खामियों को देखते हुए महिला एवं बाल विकास मंत्री मेनिका गांधी, यहाँ पे आप लोग को ये हम दिखा सकते हैं, बाल विकास मंत्री मेनिका गांधी ने सभी राज्य सरकारों को बच्चों का सत्यापन करने का निर्देश दिया था ताकि असली ज़रूरतमंद बच्चों को लाभ मिल सके। तो इसीलिए सितंबर में मेनिका ने बताया था कि लगभग एक करोड़ फर्जी लाभार्थी पाए गए थे जिनके पंजीकरण को रद्द कर दिया गया है। तो अब जो है पंजीकरण ही रद्द कर दिए गए हैं। अब ये सब चीज़ें हैं, और अगर आप लोग फिर भी ये सब करते रहते हो तो आप लोगों को कहाँ से न्यूज़ मिलेगी? फिर आप भटकते रहेंगे ज़िंदगी भर, कहीं इस फर्जी वाले न्यूज़ चैनल के माध्यम से, कहीं उस, वो लोग क्या करते हैं अपना जो है एक तरह से सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए बार बार आप लोगों को झूठी खबरें भी दिखाते रहते हैं। मान दे कि आप लोग खुश हो जाएंगे तो सब्सक्राइब कर लेंगे, लेकिन मैं खुश होकर के सब्सक्राइब करने के लिए नहीं कहता हूँ, आपको सही जानकारी देता हूँ। आपको लगता है मैं सही जानकारी देता हूँ तभी आप लोग सब्सक्राइब करिए, अन्यथा कोई ज़रूरत नहीं है। और क्योंकि ये एक विश्वास है, यहाँ पे एक अपना परिवार है, घर है, यहाँ पे हम लोग जो है कोई फर्जीवाड़ा नहीं चलाते हैं और जो हकीकत है वही दिखाएंगे। यहाँ पे अगर आपको हकीकत जाननी है असलियत में तभी आप यहाँ पे रुकिए, रहिए और सब्सक्राइब करिए दोस्तों। और वीडियो को शेयर करने के लिए मैं इसलिए कहता हूँ आप लोगों से, जो लोग जुड़े हुए हैं बराबर वीडियो देखते हो, जित आप लोग इतने लोग हो, लाखों लोग हो, हज़ारों लोग तो ऐसे एक ही दिन में देख डालते हो। आप लोग अगर हज़ारों के हज़ारों लोग अगर शेयर कर दो और लाइक कर दिया करो वीडियो को तो कितना अच्छा लगेगा हमें भी, तो हमें भी एक खुशी मिलेगी कि हाँ आप लोग कुछ करते हैं। जो मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो आप लोग भी अपना फ़र्ज़ ईमानदारी से अदा करते हैं दोस्तों। और आगे चलते हैं दोस्तों, जैसा कि एक पंजाब से खबर आप लोग देख सकते हैं, पठानकोट से आई हुई है और यहाँ पे ये बहुत बड़ी खबर है। जीओजी टीम ने किया है आंगनबाड़ी सेंटर का दौरा और इसको लेकर के आप लोगों को हम बताने वाले हैं, बहुत बड़ी खबर है। जीओजी टीम ब्लॉक नरोट जो है जयमल सह की ओर क्षेत्र से आंगनबाड़ी सेंटर का दौरा किया गया। पहली बात आपको और बता दूं, ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देने का प्रयास करते हैं, लेकिन मैं वो नहीं कर पाता हूँ। देखिए सब लोगों की तरह बस आए, खबर पढ़ दी, बस चले गए, हो गया काम जल्दी जल्दी में। आप लोगों को मेन चीज़ क्या है, खबर पढ़ देते हैं, बहुत से लोगों को हम बताते हैं फिर भी समझ में नहीं आता है। ऐसे में हम खबर पढ़ के चले जाएँ तो बहुत कम लोगों के समझ में आएगी। यहाँ पे जो है ग्रामीण स्तर से लोग जुड़े हुए हैं तो उनको बाकायदा चीज़ हम बोल कर समझाते हैं, ये ये होता है, तब जाके कहीं समझ में आती है। तो मैं सभी को लेकर साथ चलता हूँ और इसीलिए खबरें भले ही आपको दो या चार मिल पाएँ एक वीडियो में और वीडियो लंबा हो जाए, और इसीलिए मैं बारह तेरह मिनट का ही बनाता हूँ, दो तीन वीडियो बना दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। फिलहाल खबरें आपको नहीं छूटेंगी, ये मेरा वादा है। तो आगे चलिए, ये पंजाब वाली खबर आपको बताते हैं। इस दौरान जीओजी टीम सदस्यों ने अपनी देखरेख में आंगनबाड़ी सुपरवाइजर को खाद्य सामग्री एवं अन्य सामान मुहैया कराया है। इस दौरान जीओजी टीम के सदस्य रिटायर्ड सूबेदार अजीत पाल ने बताया कि जीओजी टीम की ओर से सरकार के हिदायतों के अनुसार काम किया जा रहा है ताकि लोगों को सरकार की ओर से दी जाने वाली सुविधा में किसी भी प्रकार की लापरवाही ना बरती जा सके। उन्होंने बताया कि टीम की ओर से आंगनबाड़ी सेंटरों में बच्चों को दिए जाने वाले आहार के लिए खाद्य सामग्री और अन्य सामान आंगनबाड़ी सेंटरों तक पहुंचाया गया और, और यह भी सुनिश्चित करने का प्रयास किया जा रहा है कि बच्चों को पौष्टिक आहार मिले। सरकार कहती बहुत है और लेकिन करती कितना है, आप लोग यही सवाल आप लोगों के मन में हमेशा गूंजते रहते हैं। पौष्टिक आहार, पौष्टिक आहार ये लोग कहते रहते हैं। आप लोग खुद ही जानते हो कि कितना पौष्टिक आहार मिलता है। अभी मैंने कल बताया केंद्र पर जो है दलिया वगैरह पिसाने के लिए जो भेजा गया था, वहाँ पे उसमें कीड़े थे। अब बताइए, ये पौष्टिक आहार है, ये सरकार ध्यान देती है। अभी उत्तर प्रदेश की बात बता दूं, पहले दूध वगैरह और घी वगैरह सब कुछ आता था पाउच वगैरह में, पाउडर वगैरह में, अब वो भी बंद है। फिर पौष्टिक आहार बताते हैं और पोषण मिशन अभियान सरकार चलाती है। क्यों भाई ये सब ऊपर से दिखावा रहता है। स्वास्थ्य मेला लगाते हैं, स्वास्थ्य के लिए कहीं अच्छी किट वगैरह उपलब्ध नहीं होती, साल में दो साल में एक बार किट प्रोवाइड कर दी जाती है, वो ज़िंदगी भर चलती रहती है, उनकी कोई एक्सपायरी डेट ही नहीं होती है क्या? ये सब चीज़ें आप लोगों को मैं समझा रहा हूँ। यहाँ पे मैं किसी भी जो है गलत तरीके से आपको नहीं बताता हूँ, बिल्कुल जो सच्चाई है मैं वही बताता हूँ। अगर आप में हिम्मत है सुनने की तभी आप यहाँ पे दोस्तों रुके हुए हैं। और बहुत से लोग बेकार में जो है कमेंट करते रहते हैं फर्जी के, कहते हैं बकवास करते हो। भाई उनको ये बकवास लगती है, ये वही लोग होते हैं जो खुद फर्जीवाड़ा करते हैं और भुगतना बेचारे बाकी की बहनों को पड़ता है। तो बिहार राज्य आंगनबाड़ी संघ की जो बैठक, उसको लेकर के बहुत बड़ी खबर है आप लोगों को। तो बड़ी बड़ी आज की ये खबरें मैंने दी, तीन खबरें। लाहौरिया प्रखंड कार्यालय परिसर स्थित शिव मंदिर जो है प्रांगण में बिहार राज्य आंगनबाड़ी कर्मचारी यूनियन के बैनर तले ये सब हुआ है। और बिहार वाले भी कहते हैं खबर नहीं आती, भाई जब खबर आएगी, जब कुछ होगा आपके वहाँ से अच्छा, तब खबर आपको दी जाएगी। और ये देखिए, बैठक में जो संघ की मजबूती पर विस्तार से चर्चा किया गया है। बैठक की अध्यक्षता करते हुए सरिता देवी ने कहा है कि 28 नवंबर को, यहाँ पे डेट देख लीजिए आप लोग, आप लोगों को हम दिखाते हैं, शायद आप लोग ना देख पाए अन्यथा। 28 नवंबर को पटना चलने व विधानसभा घेराव कार्यक्रम को सफल बनाने में सेविका व सहायिकाओं का योगदान अहम है। अब ऐसे में देखिए सहायिकाओं के लिए भी ये खबर हो गई, लेकिन लोग नहीं समझ पाते हैं। आप लोग फिर भी बताइए मेरा, मैं कहाँ तक कितना प्रयास करूँ। पहली बात तो पूरे देश से खबरें देता हूँ, फिर भी आप लोगों को मैं एक बार में अगर दे देता हूँ तो ये तो देखिए सबके लिए जब प्रयास किया जाए तो, तो यहाँ पे जाहिर सी बात है सभी के लिए खबर है। उन्होंने सेविकाओं व सहायिकाओं को कोई अन्य कार्य से अलग रखने की मांग को संघर्ष जारी रखने की बात कही। 2016 से बकाया मानदेय, आप लोगों को ये देखिए बकाया मानदेय के विषय में भी यहाँ पे सूचना है। बकाया मानदेय व मकान भाड़े की मांग को लेकर संघर्ष करने की बात कही। इस मौके पर कुमारी सुधा और नीलम देवी, अहिल्या देवी, इंदिरा देवी, ये सभी लोग वहाँ पे दोस्तों मौजूद रहीं। तो तो दोस्तों कैसा लगा ये आपका आज का वीडियो दोस्तों, और आज की जो ये तीनों बहुत बड़ी खबरें थी, तो आप लोग बताएं क्या मैंने जो जानकारी दी वो सही है, और यानी कि सही तो है वो तो मैं भी जानता हूँ, आज नहीं आप अगर समझ पाएंगे तो कल समझ जाएंगे, लेकिन आप लोग ये बताएं जो मैंने जानकारी दी क्या आप लोगों को ये अच्छी लगी, यानी कि आप लोगों को मैं पहले सजग कर सकता हूँ चीज़ों को। मेरा ये जो प्रयास रहता है आप लोगों को मैं छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी खबरें, फिर चाहे अच्छी हो या बुरी हो, क्योंकि जितना अच्छी खबर जानना ज़रूरी नहीं है, उससे कहीं ज़्यादा दोस्तों, उससे कहीं ज़्यादा जो बुरी खबरें होती हैं, जिनका मतलब ये कि आपकी नौकरी पर जो एक तरह से आँच आनी आ रही हो, तो उसको लेकर के वो खबर तो आपको सबसे पहले दे देनी चाहिए, क्योंकि जब हमारा पद ही नहीं होगा तो हम लोग क्या करेंगे अच्छी बाद में अगर खुशखबरियाँ आए, मान लीजिए अगर नौकरी चली जाए तो फिर क्या फ़ायदा उन चीज़ों का। इसीलिए कहता हूँ पहले तो हमें जो ऐसे सरकार कदम उठाती है हम लोगों की नौकरी पर, जैसे कि कोई अभियान चला दे, यानी कि ये देखने के लिए जैसा कि अभी ये सब हो रहा है, सरकार सब देखना चाहती है कितना फर्जीवाड़ा हो रहा है, तो इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। और आप लोग फर्जी काम बिल्कुल मत करना, जो भी लोग अभी तक दबाव में आकर के कर रहे हो या कैसे भी कर रहे हो, बिल्कुल मत करिए, ये गलत काम है। अन्यथा जो सुपरवाइजर हो या सीडीपीओ हो, ये लोग चुपचाप से निकल जाएंगे, इन पर कोई कार्रवाई नहीं होगी। और नीचे स्तर से आप लोग हैं, आप लोग ही कहेंगे, वो लोग साफ साफ कहेंगे कि हमको क्या पता, ग्रामीण स्तर से वो लोग जुड़ी हैं, हर बच्चों की संख्या वही तो देती है, यही सब होगा। जिम्मेदारी आपकी है मेन, तो आप अपना समझिए। और ये दुनिया ऐसी ही है, यहाँ पे आप जितना सच्चाई के लिए लड़ेंगे लोग उतना ज़्यादा आपको रोकेंगे, प्रयास करेंगे। लेकिन आपको बता दूं, अगर सच्चाई पर एक इंसान चलता है तो उसको लेकर उसके साथ देने वाले भी दुनिया में बहुत हैं। आप लोग मेरे साथ हैं दोस्तों, और उसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ आप लोगों का। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं शाम को या दोपहर में अगली ताज़ी ताज़ी खबरों के साथ।